आज हम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, ARDS, जिसे हम अक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम भी कहते हैं। तो अक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में क्या होता है, पेशेंट को सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है, अच्छे से सांस नहीं ले पाता है। वो क्यों नहीं ले पाता है, उसके पीछे कुछ बहुत ही पेक्यूलियर कारण होता है क्यों नहीं ले पाता है। तो ये जो सिंड्रोम है, ये जो बीमारी है, ये बहुत सारे लोगों में जिनको ये ये चीज़ें, यानी मैं एटियोलॉजिकल कॉज बताऊंगा, जो सबसे ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, जो सबसे ज़्यादा ड्रिंकिंग करते हैं यानी अल्कोहल लेते हैं, उसके साथ साथ और भी क्या क्या कॉजेज़ हैं वीडियो में बताऊंगा मैं। तो अक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम होने की वजह से उनको सांस लेने में तकलीफ होती है। कई बार क्या होता है, उनको टेकीकार्डिया का प्रॉब्लम होता है, बहुत हार्ट रेट बढ़ जाता है, उनको स्टेथोस्कोप से सुनते हैं तो वीजिंग साउंड सुनाई देता है, पेशेंट में साइनोसिस देखने को मिलता है और उनका SpO2 लेवल यानी ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है, पेशेंट बहुत ही सीवियर पेनफुल कंडीशन से गुजरते हैं, जिसमें उनको आखिरी स्टेज में डेथ भी हो सकता है। तो ये सारे चीज़ों को मैनेज कैसे करेंगे, किस चीज़ से करेंगे, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। साथ में आपको लास्ट में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट HomeopathicMedicine के बारे में बताऊंगा, जो इस कंडीशन में अगर देंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उसके प्रॉपर INDICATION भी मैं आपको बताऊंगा, साथ में आपको potency बताऊंगा, कौन से potency में लेना है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मानवेंद्र पांडे, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। चलिए आज के रेमेडी पढ़ते हैं। दोस्तों ARDS यानी अक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में क्या होता है, इनफिल्ट्रेटिंग लंग देखा जाता है, जिसको हम एल्वियोलर इंजरी भी कहते हैं। वो किसी भी टाइप के इंजरी की वजह से, किसी भी टाइप के ट्रॉमा की वजह से वहाँ इन्फ्लामेशन हो जाता है। जो एल्वियोलाई होती है, हमारे लंग्स की आखिरी हिस्सा जो होता है जिसे एल्वियोलाई बोलते हैं, तो वो सारे जगहों पर पानी भरना स्टार्ट हो जाता है। पानी भरने की वजह से क्या होता है, मतलब पानी क्यों भरता है, किसी भी तरह से इंजरी हो गया या ट्रॉमा हो गया या फिर किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो गया। इटियोलॉजिकल कॉजेज भी होता है, जैसे न्यूमोनिया अगर किसी को पहले से हो, ट्यूबरकुलोसिस हो, टीबी का वो पेशेंट हो, साथ में बर्न इंजरी का केस हो, किसी भी टाइप का फ्लूइड का केस हो जिसमें फ्लूइड इनटेक कर लेते हो, फ्लूइड एस्पिरेट कर लेते हो, या फिर क्रॉनिक अल्कोहलिक पेशेंट हो, हमेशा बहुत लंबे समय से शराब पीने की आदत हो, स्मोकिंग की आदत हो, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है, जो एल्वियोलाई होती है उसमें पानी भर जाता है। और पानी भरने की वजह से क्या होता है कि वहाँ पे पहली बात तो हमारा जो लंग्स है वो हमारे जो एयर हम ब्रीथ करते हैं यानी जो सांस लेते हैं उसका ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो हम बॉडी में बना है उसको रिलीज़ करते हैं, छोड़ते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताया वो लेने की वजह से क्या होता है कि इन्फ्लामेशन देखा जाता है वहाँ पे हमारे एल्वोलाई में, और वहाँ पे पानी भर जाता है। पानी भरने की वजह से जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का सैचुरेशन लेवल होता है वो मेंटेन नहीं हो पाता है। तो इसलिए हमारे बॉडी में बहुत बार पेशेंट को लोअर लो ब्लड प्रेशर देखने को मिलता है, टेकीकार्डिया देखने को मिलता है जिसमें हार्ट रेट बढ़ जाता है, ऑक्सीजन रेट घट जाता है। कई बार जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि वीजिंग साउंड सुनाई देता है जब भी स्टेथोस्कोप से देखेंगे, डिस्निया जैसी सिम्टम होती है, मतलब पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ हो जाती है। तो ये सारे कंडीशन ARDS में आते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट HomeopathicMedicine के बारे में जिसका नाम है आर्सेनिक एल्बम। ये आपको काफ़ी मतलब छोटा रेमेडी लगता होगा या फिर आपको काफ़ी कॉमन मेडिसिन लगता होगा, लेकिन ये बहुत पॉलीक्रेस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। अगर जो मैं आपको लक्षण बताने जा रहा हूँ, जो साइन एंड सिम्टम बता रहा हूँ, ये आर्सेनिक का साइन एंड सिम्टम है। ये अगर ARDS के कंडीशन से मैच करते हो, आपको दिखे तो ज़रूर आप दीजिएगा और पेशेंट ज़रूर आप लीजिएगा। इसको बहुत ही ज़्यादा पेक्यूलियर मेडिसिन माना गया है ARDS के कंडीशन में, बहुत अच्छे से ट्रीट करती है पेशेंट को, कंप्लीट क्योर भी दे देती है। चलिए अब सिम्टम की डायरेक्ट बात करते हैं। सबसे पहला symptom unable to lie down, यानी पेशेंट सो नहीं पाएगा, उसको हमेशा तकलीफ होगी सांस लेने में, इसके वजह से हमेशा जगा रहेगा। रात में भी मोस्टली खांसते टाइम बार बार खांस के उठ जाएगा, रात में जग जाएगा, इसलिए पूरी रात जगा रहेगा, सो नहीं पाएगा। कहीं भी लेटेगा तो उसका कंप्लेंट बढ़ जाएगा। उसके बाद से जो एयर पैसेज होता है, यानी हमारा जो लंग्स का ट्रकिया ऊपर आता है, लंग्स में से दोनों के ऊपर जो ट्रकिया आता है जिससे हम सांस को इनहेल करते हैं, तो उस कंडीशन में ब्रीथ जो ब्रीदिंग करते हैं हम, जब भी ऑक्सीजन हम नाक से लेते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाने की वजह से, कॉन्स्ट्रिक्टेड हो जाने की वजह से, सांस अच्छे से नहीं ले पाने की वजह से जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है उसका वहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल देखा जाता है। उसमें बहुत ही ज़्यादा कंजेशन हो जाने की वजह से क्या होता है, पेशेंट को डिस्निया जैसी सिम्टम होती है, यानी सांस लेने में तकलीफ होती है। तो ये सिम्टम आर्सेनिक में देखा गया है। उसके बाद से जो मैंने आपको बताया अनेबल टू लाई डाउन, यानी बैठ नहीं पाता है, लेट नहीं पाता है पेशेंट। फियर सफोकेशन बहुत मार्क सिम्टम है। पेशेंट को इतना ज़्यादा सफोकेशन होगा, इतना ज़्यादा उसको ब्रेथलेसनेस होगा कि उसके वजह से डर जाएगा, और डरने की वजह से पेशेंट को कभी-कभी लगेगा कि उसका सडन डेथ हो जाएगा, यानी तुरंत उसको आ, मरने जैसी सिम्टम आ जाती है, तुरंत लगता है कि उसकी डेथ हो जाएगी। तो सडन फियर जो होता है ड्यू टू सफोकेशन, वो बहुत मार्क सिम्टम है आर्सेनिक एल्बम का। ऐसा पेशेंट में लगे तो इस रेमेडी के बारे में ज़रूर एक बार सोचिएगा। फिर दूसरा सिम्टम है दोस्तों अस्थमा की। पेशेंट को अगर अस्थमा है तो वो बढ़ जाता है जब भी पेशेंट सोता है, लाइन डाउन से अस्थमा बढ़ जाता है, मिड नाइट रात के बारह बजे के बाद अस्थमा बढ़ जाता है। और जब भी पेशेंट पीठ के बल लेटता है तो पीठ के बल लेटने पे अगर अस्थमा बढ़ रहा है, उसको सांस लेने में तकलीफ बढ़ रही है, तो पहली रेमेडी सोचिए आर्सेनिक एल्बम। फिर दोस्तों पेशेंट के जो चेस्ट होंगे, चेस्ट में बर्निंग सेंसेशन होगा, लगेगा दोनों चेस्ट, दोनों लंग्स है वहाँ पे जलन हो रही है, बहुत ही पेक्यूलियर जलन हो रही है। वो ऐसी जलन जो कि लगेगा कि उसका जलन चेस्ट से स्टार्ट हो रहा है और पूरा ऊपर आ रहा है ट्रकिया के थ्रू और माउथ तक, यहाँ थ्रोट तक जलन हो रही है, तो ये भी कंडीशन देखी जाती है। फिर सफोकेटिव कैटार जैसी कंडीशन देखी जाती है पेशेंट में। एक्सपेक्टोरेशन, यानी जब भी पेशेंट खांसेगा, कफ के टाइम पे बहुत कम एक्सपेक्टोरेशन निकलेगा, काफ़ी कम स्कैंटी एक्सपेक्टोरेशन निकलता है और फ्रोदी होता है वो, यानी झाग कैसा होता है, अगर हम सर्फ को पानी में मिलाते हैं तो कैसे झाग बन जाता है, वैसे झाग की तरह उसका जो कफ बलगम निकलेगा वो झाग की तरफ निकलेगा और बहुत ही कम मात्रा में निकलेगा, ज़्यादा वो नहीं निकलता है। साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है दोस्तों डार्टिंग टाइप ऑफ पेन, यानी सडन पेशेंट एकदम अच्छे से नॉर्मल बैठा रहेगा और तुरंत उसको पेन स्टार्ट हो जाए। पेन कहाँ स्टार्ट हो, तो जो हमारा राइट लंग होता है, राइट लंग का जो अपर टू थर्ड पोर्शन है, यानी राइट लंग को तीन पार्ट में आप डिवाइड करिए तो यहाँ पे एकदम आप देखिए ये जो पॉइंट है अपर टू थर्ड, ये और ये, ये पॉइंट पे सडन पेन होगा, इंटेंस एकदम ठीक बैठा रहेगा लेकिन तुरंत पेन हो जाएगा यहाँ पे। कई बार आपको डिफ्रेंशिएट करने की नीड होती है cardiac pain versus lungs pain. कई बार हमको दिल की बीमारी नहीं होती है लेकिन पेशेंट घबरा जाता है कि वो दिल की बीमारी है, उसको वो लंग्स की प्रॉब्लम होती है। कई बार अक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में भी सडन पेन देखा जाता है, वो लंग्स का होता है ना कि वो कार्डियक का होता है। तो इस उस समय घबराने की नीड नहीं है। आपको अगर यहाँ पे सडन पेन होता है और काफ़ी मतलब ठीक बैठे रहेंगे, सडन स्टार्ट हो जाएगा, तो उस कंडीशन में हम आर्सेनिक एल्बम सोच सकते हैं। आर्सेनिक एल्बम बहुत अच्छी मेडिसिन होती है दोस्तों। ड्राई कफ आफ्टर ड्रिंकिंग, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सिम्टम है। पेशेंट में ड्राई कफ देखी जाती है यानी सूखी खांसी। रात में पेशेंट सूखी खांसी देखी जाती है, एक साथ में जग जाएगा नींद से तो कम से कम पाँच से दस मिनट तक खांसते ही रहेगा। और वो खांसी जब पानी पिएगा, कई बार पानी पिलाते हैं पेशेंट को, तो पानी पिएगा उसके बाद और बढ़ जाएगा। तो अगर ये भी सिम्टम आपको मिले, पानी पीने के बाद खांसी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाए, तो वो भी आर्सेनिक एल्बम का बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है। साथ में एक और सिम्टम की बात करें तो हेमाप्टेसिस, जिसे हम कहते हैं, जब भी पेशेंट खांसेगा तो जो उसका बलगम निकलेगा उसमें खून दिखेगा आपको। तो बलगम में खून निकलना यानी उसको हेमाप्टेसिस भी कहते हैं। तो बलगम में अगर खून निकले, उसके साथ साथ ये दोनों शोल्डर के बीच में यानी ठीक यहाँ मिड पॉइंट पे अगर आपको पेन हो रहा है, बहुत ही intense pain, sudden pain, darting type of pain, और उसके साथ साथ खून निकलना फ्लेगम में, यानी जब भी आप एक्सपेक्टोरेशन निकालेंगे, जब भी आप बलगम निकालेंगे उसमें खून दिखेगा, तो वो भी आर्सेनिक एल्बम का बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है। तो ये सारे सिम्टम आर्सेनिक के हैं दोस्तों। ARDS जो है अक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, उसमें और भी मेडिसिन आती है, जैसे एंटीम टार्ट है, एंटीम क्रूड है, फिर आर्सेनिक जैसा अभी मैंने आर्सेनिक आपको बताया, उसके बाद नेट्रम सल्फ है, ये सारी मेडिसिन भी आती है, लेकिन सबसे ज़्यादा यूजफुल होता है आर्सेनिक एल्बम। तो आर्सेनिक के जो जो मैंने सिम्टम बताए वो ARDS के सिम्टम बताए वो अगर मैच करते हैं ज़रूर इसको लीजिएगा। आप पोटेंसी की बात करते हैं, अगर ये अक्यूट प्रॉब्लम हो आपको, ARDS ना हो, नॉर्मल भी कंडीशन में अगर आपको है, कोई और पैथोलॉजी इन्वॉल्व है, तो उसमें आप 200 पोटेंसी में ले सकते हैं। सुबह शाम पाँच पाँच बूंद आधे कप ठंडे पानी में आप ले सकते हैं। अगर ये अक्यूट प्रॉब्लम हो रहा है तो आप 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी में पाँच पाँच बूंद डाल के ज़रूर पीजिएगा, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। सात दिन के अंदर आपको बहुत ड्रेस्टिक चेंज देखने को मिलेगा। आशा करता हूँ आपको ये सारी सिम्टम समझ में आ गई होगी। कोई भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। साथ में अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिए। मैं ऐसे ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट Homeopathic Medicine वीडियो बनाता रहता हूँ, आपको दिखाता रहता हूँ। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नई रेमेडी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए, धन्यवाद।